आप सभी को मेरा नमस्कार and welcome back to your own channel dreamdoze सिद्दत में कोई कमी नहीं रहना चाहिए जिस सिद्दत से आपने स्टार्ट किया और जिस सिद्दत से आपने ये चाहा है कि मुझे दरोगा बनना है याद रखिएगा जब आप बन जाओगे तो आपका पूरा atmosphere चेंज हो जाएगा बस आप इतना याद रखना जब भी मन करें कि नहीं पढ़ने का मन नहीं कर रहा है बस इतना याद करना कि अभी आप क्या हो आपका क्या value है और जब आप दरोगा हो गए जब आप सम इंस्पेक्टर हो गए अगर आप जब बाहर भी निकलोगे तो लोग आपको एक इज़त की नजर से देखेंगे तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं ओके सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि आज आपको क्या-क्या परना है तो सबसे जैसा कि हम लोग हमेशा स्टार्ट करते हैं किस से हिस्टरी से हम लोग स्टार्ट करते हैं तो चलिए उससे पहले अगर आप में से जितने लोग भी मुझे पहली बार देख रहे हो यह course आपके लिए design किया गया है fully मेरे द्वारा design है मेरे द्वारा ही आपको इसको run किया जाएगा जो हमने पराता चाहे दरोगा हो चाहे ESI हो वही आपको video plus pdf provide किया जाएगा fully guided course आप जरूर join करें और जरूर हमसे जूरे अगर इस बार ही selection चाहते हो तो ठीक है so let's continue सबसे पहले हम लोग start करते है history से क्या आज आपको history में क्या पढ़ना है ठीक है उसके बाद polity में क्या पढ़ना है science में क्या पढ़ना है ठीक है और जो मुझे youtube पे follow कर रहे है तो definitely आपके लिए भी यही चीज़ है आप अपने देखिए कल हमने इंडेस वेली civilization देखो और घबराना नहीं कि सर नहीं हो पा रहा है इतना complete नहीं हो जितना आप complete कर पाद कोई बात नहीं है Saturday Sunday हम आपको देंगे break बट यह जो पांच दिन रहता है आपको पूरी सिद्धत से परना ठीक है चले आज आप करोगे बेदिक सभ्यता बेदिक सभ्यता में मतलब बेदिक सभ्यता बेदिक सिद्धिक इसमें भी आप दो पार्ट में परोगे उत्तर बेदिक का ठीक है मतलब लेटर प्री बेदिक पिरिएट लेटर बेदिक पिरिएट उत्तर उत्तर आपका बेदिक पिरियेट और लेटर बेदिक पिरियेट आपको दोनो दोनो पढ़ना है ठीक है जैसे आप इंडेस बेली सिविलाइजेशन आप खतम करोगे तो उसके बाद आप जो नेक सभियता परोगे वो परोगे आप क्या, बेदिक सिविलाइसेशन, पहला पर होगे, प्री बेदिक, जिसको रिग बेदिक भी बोलते हैं, 500-1000 BC, उसके बाद पर होगे 1000-600 BC, वो पर होगे आप लेटर बेदिक पिरियेट, ठीक है, इस तरीके से, A to Z, again, आपको एक वीडियो प्रोवाइट किया जाएगा, ठीक ह 8 and 9, पहुती one-liner आपको पूरी तरीके से complete करें, देखो ये कैसा प्रेक्टम घबराना नहीं, ठीक है, आप अराम से पढ़ना जितना चीज हमने बताया, और जितना उसके बाद questions लगाएगे, आपको ये चीज़े clear हो जाएगे, तो बेदिक पिरियेद में, वीडियो प्लस हैं, आपका quality, ठीक है, देखो quality में हम लोग, जो नए जूरे, कोई बात नहीं, आप अभी इसको continue कीजिए, ठीक है, हम आज आपको, कल आपने vice president परा था, उससे पहले आपने president परा था, president के कुछ most important power अभी भी बच्चे हुए, बट आज आप president फिर से revision करोगे, प्लस में second video जो भी आज आपको provide करूँगा, ठीक है, याद रखेगा, उससे पहले, देखो ये तो आप क्या परोगे, modern history का, आज आप last video कर लेना, ठीक है, modern history का, आज आप last video करोगे, वो है आज आपका, ठीक है, वो है आपका revolutionary activities, मतलब आज आप और परोगे, क्या परोगे, ये परोग जितने भी निकले थे, उससे में जैसे कि common wheel हो गया, यंग इंडिया हो गया, न्यू इंडिया हो गया, ठीक है, ये सब जितने थे, सब आज आप पढ़ लोगे, और आपका ये portion खतम हो जाएगा, ठीक है, तो पत्री का, ठीक है, प्लस जितने भी नौजवान सभा, किस के द practice करना है, और एक चीज बता दो, IS का question लेके, मत, जब मैं कुछ लोग मुझे, IS बला question आज मुझे मैंने उनको reply नहीं कह, देखो, आप दरोगा के exam देने जा रहे हो, ठीक है, आप maximum facts वाले question याद करो, ठीक है, ये difference आपको समझना है, कि जो IS के questions होते है, ठीक है, वो analysis based होते ठीक है, और जो दरोगा की जो questions होते हैं, ठीक है, वो आपको fact based question होते है, ठीक है, तो मैंने लिए आप facts पे काम करो, ठीक है, अच्छा है, घड़ना चक्र पढ़ रहे हो, बट इस pdb साथ में लेके चलिएगा, ठीक है, तो पत्त्री का आपको पढ़ना है, video plus pdf, ठीक है, यह आपको दिया जाएगा, history में again, ऊपर ancient history पर होगे, यह modern history पर होगे, quality में president पर होगे, video plus pdf, मेरे दुआज दिया जाएगा, plus आपको NCRT SAR पे jump करके, ठीक है, यह भी आपको complete कर लेना है, ठीक है, और इसका भी मैं बता दूँगा, कल में आपको, बता दूगा कि इसको आ पाद हम लोग science में करेंगे, याद अगना NCRT SAR must है, जो भी topic पढ़ते हो, उसको बाद NCRT SAR में जाके परना ही है आपको, तब ही वो आपका solid हो जाएगा, science में आज आपको दो करोगे, एक करोगे वर्गी करन, ठीक है, बहुत चारी से serious questions पूचे जाते, मैं बता देता वर्गी करन से seahorse short questions आपको पूचा जाते हैं, ठीक है, seahorse, क्या ये real face है कि नहीं है, ये surprise questions पूचे जाते हैं, तो classification, 10 में वर्गी करन, पूरा का पूरा परोगे classification, ठीक है, उसके बाद आप परोगे plant hormone, ठीक है, पादब में जितने भी hormone होते हैं, वो आप परोगे, बहु जी बला में especially page number link दिया हूँ, कि NCRT SAR में 45 से लेके 47 तक आपको complete करना है, प्लीज इसको कर जीगा, यह हो कि आपका history में आप वेदिक period complete करोगे, और modern history में पत्रिका और जो नौजवान साबा, जो revolutionary activities जो होए तो, उसके संगतन जो बने तो वो complete करोगे, quality में आज president complete करोगे, प्लस एक और वीडियो में ही डालूँगा, प्लस पहरे बला complete करके, फिर से NCRT service को complete कर लेना, science में ने यह चीज आपको बता दिया, उसके बाद जो सबसे most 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 my bump जो है, हमारा दरोगा का, वो है आपका current interface, current interface में में आज आपको PDF देने वाला हूँ, यह बहुत ही बहतरीन PDF ह है, ठीक है, बुक से आप कर रहे हो, बहुत ही अच्छा है, ठीक है, बुक से आप कीजिए हो, SPD, उसका तो कोई matchable नहीं है, बहुत questions वहाँ से मिलेंगे, अगर आप निकल जनवरी का complete नहीं कर पाए, कोई बात नहीं, आप उसको परिए, ठीक है, उसको फिर से परिए, जनवरी का, बहुत ही अच्छे से दिया है, प्लस, extra facts भी उसमें दिये हुए, MCQ के form में, वो जो आपको PDF है, उसमें आपको हर दिन, एक जनवरी से लेके, साथ जनवरी, मतलब हर दिन, साथ दिन का करना है, और ये जो है, आपका चार दिन तक चलेगा, एक से साथ, मतलब, स SPD से आप करोगे, प्लस, जो डेली आप करते हो, उनलाइनर लिखते हो, उसको आप कीजी, जिसको भी अगर आप फोलो करते हो, आपका हिसाब से फोलो कीजी, कोई प्रोब्लम नहीं, बाकी हम बता चुके, ठीक है, डेली बला, दस पॉइंट आपको लिखना है, उसके बाद जो जन्वरी का, ठीक है, जन्वरी का क्या, आपका, ठीक है, यह ज्यादा नहीं, इतना स्लोली बोलाओ, इसलिए आपको ज्यादा लग रहा होगा, ठीक है, उसके बाद आपको क्या करना है, डेली का, मतलब डेली का तो आप करोगे, प्लस, आप जन्वरी का जो आपने important days परहा था, उसको भी फिर से कर लीजेगा, ठीक है, समझ में आ रहा है, ठीक है, अब देखो, यह सब जब आप कर लोगे, ठीक है, तो कुछ pages में दे रहा हूँ, आपको SPD का, ठीक है, science का भी, और आपका, GS का भी, यह आपको करना है, यह must है, रात को आप यह करके सोगे, ठी ठीक है, science में आपको करना है, यहाँ देखेगा, 175 से लेके, 176, 6 इसमें सेट है, प्रेक्टी सेट है, छोटे-छोटे, ठीक है, आप इसको कर लीजेगा, करके सोना है, 175 और 176 पीज, science का, और जो आपका GS का है, 168, 167, और 166, यह जो है railway के इतने भी questions आ चुके है, उसके यह collection है, बहुत ही अच्छा, aesthetic GK के भी questions उसमें आपको मिल चाएगा, ठीक है, तो history में बेदिक साप्याता करोगे, जो की आपका NCN होगा, modern में आप पत्रिका वाले करोगे, quality में आप President करोगे, ठीक है, और यह तीनों का, ठीक है, आप फिर से NCRT सार में one-liner लगाओगे, यह ज पीछे से पढ़ना है, उसमें हर एक facts आपको पढ़ना है, ठीक है, डेली बेला लेखना है, और जो डेली, मैंने जन्वरी का आपको क्या बराता है, पूरा important date, जितने भी जन्वरी में वह आपको पढ़ना है, science में आपको classification, वर्गी करना है, plant hormone पढ़ना है, ठीक है, और य इसे में कर रहा हूँ, 168, 167, 166, देखो, इसके बाद, क्योंकि देखो, जो नए लोग है, उनको थोड़ा ज़्यादा करना पड़ेगा, क्योंकि आपने late join के, आपको पहले ही मैं चिला-चिला के बहुत दिन से बोला था कि course join करो, ठीक है, बट coach नहीं, देर आए, जरका, ठीक है, और जिसे 500 भी मैं include कर दूँगा, ठीक है, मैं 500 भी include कर दूँगा, उसमें जो पहला 500 था, ठीक है, उसमें include कर दूँगा, और हर दिन इसमें से आपको 200 questions करने है, one liner, ठीक है, और जो important है, जो लगता है कि सरे, मैं भूल रहा हूँ, उसको आपको लिख लेना कुछ और लिखा है, इसके लिए घबराना नहीं है, ठीक है, जो हमने pdf में दिया है, और उसको आप बस याद कर लेना, ठीक है, so thank you so much, और बाकी हसते रहे, मुश्कराते रहे, और चैनल पे नहीं हों तो subscribe कर लेना, and thank you for joining dream dose, जैहन.